राष्ट्रिये शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्रवध्योगी की संस्थान के रेजियो का भाग द्वारा प्रस्तुत है ये कारिक्रम दादा भाई नौरोजी आध्वनिक भारत के निर्माताओं में दादा भाई नौरोजी का नाम प्रमुख है अंग्रेजों को उनके जुलमों के लिए खरी खोटी सुनाने वाले पहले भारतिये वे ही थे इंग्लेंड में उन्हीं लोगों के वोटों से वहां के हाउस उफ कॉमन्स का सदस्य चुना जाना भी उनके जैसे महान व्यक्ति का ही काम था भारतियों में स्वदेश के प्रतिप्रेम और उन्हें स्वराज्य का नारा देने वाले भी दादा भाई नौरोजी ही थे यही कारण है कि इस देश के लोग अगर गांधी जी को राष्ट्र पिता कहते हैं तो दादा भाई नौरू जी को राष्ट्र का पिता महा 4 सितंबर 1825 को एक पार्सी पुरोहित के घर दादा भाई का जन्म हुआ इनके पिता का नाम था श्री नौरूजी पालन जी दोरडी और माधा का नाम श्री मती मीणक बाई था पुरोहिती और थोड़ी बहुत खेती बाड़ी से ही इनके परिवार का पालन पोशन होता था चार वर्ष के कम उम्र में ही दादा भाई के सिर से पिता का साया उठ कया परिवार आर्थिक कष्ट में टूप कया दादा भाई के पिता ये चाहते थे कि उनका बेटा भी बढ़ा होकर पारिवारिक पुरोहिताई का काम करे लेकिन उनकी माने उन्हें पुरोहिद बनाने की बजाए स्कूल भेजना उचित समझा और उनकी पढ़ाई का खर्च जुटाने के लिए कड़ी से कड़ी मेहनत करने में कोई कसर ना छोड़ी उन दिनों देश में इस्ट इंडिया कमपनी का राश था और विदेशी शासन को इसकी कोई चिंता ना थी कि भारत के लोग अच्छी शिक्षा प्राप्त करें बंबई के ततकालीन गवर्नर श्री माउंट स्टुवर्ट एलफिंस्टन कुछ भिन विचार के थे उन्होंने अपनी कोशिशों से नेटिव एजुकेशन सुसाइटी नाम की एक संस्था बनाई जो भारती बच्चों को शिक्षा देने का काम करती थी इस संस्था ने बंबई में दो स्कूल खोले उन्हें से एक में अंग्रेजी पढ़ाई जाती थी और दूसरे में देशी भाषा दादा भाई की मा ने उन्हें देशी भाषा वाले स्कूल में भरती करवा दिया स्कूल की पढ़ाई पूरी करके उन्होंने बंबई के एलफिंस्टन कॉलिज में प्रवेश लिया कॉलिज में वो न केवल पढ़ने में तेज थे अपितु दूसरे क्षेत्रों में भी वे सबसे आगे थे उनकी योग्यता को देखकर उनकी एक प्राध्यापक ने उन्हें भारत की आशा नाम दिया था आगे चलकर दादा भाई ने इस विशेशन को सार्थक कर दिखाया उनकी योग्यता को देखकर बंबई के ततकालीन मुख्य नायाधीश अर्सकिन पेरी ने उन्हें सलाह दी दादा भाई तुम इंग्लेंड जाकर बैरिस्टरी खार रहो लेकिन सर इंग्लेंड जाना और वहां रहकर बैरिस्टरी बढ़ना इन सब के लिए तो बहुत पैसा चाहिए इसकी तुम चिंटा न करो तुमारी बैरिस्टरी के पढ़ाएगा सारा खर्चा मैं दूगा तुम जाने की ठैयारी खरो सर आप मेरी पढ़ाई के लिए खर्चा करेंगे लेकिन सर मैं अपनी मा और घर के अन्ने लोगों से पूछ कर ही कुछ फैसला कर सकता हूँ जैसे थुमारे मार जी दादा भाई ने जब अपने घर में इंग्लेंड जाने और वहां बैरिस्टरी पढ़ने की बात कही तो पार्सी समाज के बुज़ुर्गों ने इसका विरोथ किया उन्हें डर था कि इंग्लेंड जाकर दादा भाई कहीं इसाई न बन जाए परिणाम ये हुआ कि दादा भाई ना इंग्लेंड जा सके और ना ही बैरिस्टरी पढ़ सके कॉलिज की पढ़ाई पूरी करके वो वही स्कूल में मास्टर हो गए और कुछ समय बाद कॉलिज में गणित के सहायक प्राध्यापक बने पच्चेस वर्ष की कम उम्र में वो गणित तथा सामान्य विज्ञान विभाग के प्रोफेसर बना दिये गए ततकालीन पश्चिमी शिक्षा के एतिहास में वो पहले भारतिय थे जिनहें प्राध्यापक का पद प्राप्त हुआ था दादा भाई अपने विद्यार्थी जीवन में ही सार्वजनिक कारियों में भाग लेने लगे थे जनता की भलाई और उन्नती के काम में वो पूरी तरह जुट गए लड़कियों की शिक्षा को कारे रूप देने वाले वे पहले व्यक्ति थे ऐसे समाज में जहां लड़कियों को शिक्षा देने के प्रबल समर्थक न थे दादा भाई ने कुछ विद्यार्थियों को इखटा करके बंबई में एक संस्था बनाई इस संस्था द्वारा उन्होंने लड़कियों की शिक्षा का कारेक्रम शुरू कर दिया अपेक्षा के अनुसार तदकालीन समाज ने उनका कड़ा विरोध किया अरे भाई कौन हो तुम ये घर घर जाकर क्या प्रेचार कर रहे हो जी मैं दादा भाई हूँ और हमारी संस्था ये प्रत्न कर रही है कि लड़कियां स्कूल जाएं और शिक्षा प्राप्त करें अरे लड़कियां परेंगी है तुम्हारा दिमाग तो ठीक है लड़कियों का अलग से स्कूल होगा और यदि वो पढ़ लेक जाएंगी तो उनके जीवन में नई रोशनी आएगी वो परिवार और समाज को बेहतर बनाने में सायक होगी दादा भाई के इस प्रचार का लगातार विरोध होता रहा किन्तु दादा भाई और उनके सहयोगियों ने हिम्मत ना हारी उन्होंने लड़कियों का एक नियमित स्कूल खोल दिया और उनके प्रयत्नू के फलसुरूप कुछ लड़कियां उस स्कूल में आने भी लगी कुछ पढ़े लिखे बुजुर्ग लोग दादा भाई की लगन और इमानदारी से प्रभावित हुए बिना न रह सके सरकार का ध्यान इस ओर दिलाया गया और देखते ही देखते बंबई में लड़कियों के कई स्कूल खुल गए इसके साथ ही उन्होंने प्रोणों को शिक्षित करने और उनके ज्यान वर्धन के लिए ज्यान प्रसारक मंडली की स्थापना भी की भारत की जनता में राजनैतिक चेतना दादा भाई नहीं पैदा की इस्ट इंडिया कम्पनी भारतियों को सरकारी नौकरी में नहीं लेती थी दादा भाई इंगलेंड की जनता तक इस आवास को पहुँचाना चाहते थे उन्होंने अंग्रेजों द्वारा किये अन्याय और अत्याचार तथा किसानों की दुरदशा की ओर भी अंग्रेजी सरकार का ध्यान आकर्शित किया धीरे धीरे भारतवासियों को ये विश्वास होने लगा कि यदि सब मिलकर आंदोलन करें तो वे उन अधिकारों को प्राप्त कर सकते हैं जिनके वे सर्वथा योग्य हैं तीस वर्ष की आयू में ही दादा भाई को एक व्यापारी कंपनी के सहयोग से इंगलिंड जाने का मौका मिला। वे जानते थे कि व्यापारिक तिकडम बाजी में तो वे सफल नहीं हो पाएंगे। लेकिन इंगलिंड जाने का ये मौका उन्हें फिर नहीं मिलेगा। वे इं पारिक कामों के साथ देश सेवा का काम भी शुरू कर दिया उनका विश्वास था कि यदि इंग्लेंड की आम जनता और सरकार को भारत की दुर्दशा से परिचत कराया जाए तो भारत की हालत में सुधार हो सकता है इस्ट इंडिया एसोसियेशन की सभाओं में दादा भाई ने अपने राशनितिक विचारों को अंग्रेजों के सामने रखा मैं 1879 को इंग्लेंड से बंबई आकर उन्होंने भारतियों की एक सभा बुलाई मेरे साथियों साथियों हमें भारत में भी ब्रिटिश पार्लेमेंट जैसी जन्ता की अपनी प्रतिनीदी संस्थाय बनानी चाहिए क्या बिटिश सरकार ऐसा होने देगी बिटिश सरकार के सामने हम अपना प्रस्ताव रखें उससे पहले हमें इसके योग के बंद़ा होगा लेकिन वो कैसे इसके लिए हमें लोगों को तैयार करना होगा और जन्मत को तैयार कर अन्याए वा गलत बातों के खिलाफ आवाज उठानी होगी लेकिन हमारी आवाज सुनेगा कौन और क्या बेटे सरकार इस जन्मत की आवाज को बरदाश करेगी क्या अगरे सरकार इसे बरदाश करेगी वो बरदाश ना करे पर हमारे लिए ये जरूरी है क्या हम इंग्लेंड में एक ऐसी संस्ता बनाएं जो भारतियों की मांगों को इंग्लेंड की पार्लेमेंट में उठाएं देखते देखते बंबाई के लोगों में नई लहर दोड़ गई और इसके बाद बंबाई में इस्ट इंडिया एसोसियेशन की शाखा कायम हुई दादा भाई ने सोचा कि यदि इंग्लेंड की लोगसभा में भारत का कोई प्रतिनिधी हो तो भारत की दुर्दशा का हाल वहां की जनता तक पहुँचाया जा सकता है इसके लिए वे पुना इंग्लेंड गए और वहां के लोगसभा चुनाव में खड़े हुए किन्तु इसमें वो हार गए इस हार से वो जरा भी निराश नहीं हुए भारत की एक और राष्ट्रिय शख्सियत मदाम भीकाई कामा ने उनके अगले चुनाव के लिए काम आरंभ किया परिणाम तह उन्हें इंग्लेंड की लोगसभा चुनाव में सफलता प्राप्त हुई इतिहास में ये पहला अफसर था जब ब्रिटेन की लोगसभा में एक साधारन भारतीय चुना गया था लोगसभा की कारवाई में शुरू से ही उन्होंने ये साबित करना शुरू कर दिया कि भारतीय लोग विद्या, बुध्धी और सतर्ता में अंग्रेजों से कम नहीं उन्होंने अपने प्रयातनों से लोकसभा में सिविल सर्विस में भारतियों को भर्ती करने का प्रस्ताफ पास करवाया। भारत के लोगों के लिए उनका ये प्रयास बहुत महत्वपून था। 81 वर्ष की आयू में भी वो देश के सुधार में दिन रात लगे रहते थे। धीरे धीरे उनका स्वास्थ बिगड़ने लगा। मित्रों के अग्रह पर सन 1907 में वे लंदन से स्वदेश लोटाए। 30 जून 1917 का वो दिन दुरभाग्य पूर्ण था। जब स्वराच्य का सपना अपनी आखों में लिये। देश का ये वयोवृद्ध नेता बयान्मे वर्ष की आयू में इस दुनिया से सदा के लिए विदा हो गया। गोखले और महतना गांधी ने दादा भाई की कर्तव विनिष्ठा को आगे बढ़ाया। सत्य, अहिंसा और सत्य ग्रह की इस मूर्ति के प्रती देश सदैव रिनी रहेगा। दादा भाई नौरो जी, अभी आप सुन रहे थे ये कारिक्रम। आलेक, शुभ्धा शर्मा, विशय संयोजन, स्वर्णा गुप्ता, कलाकार, सुचित्रा गुप्ता, जैमिनी कुमार वीरेंद्र, अभह भार्गव, दिनेश वर्मा, राजेश आहुजा, राकेश शर्मा और बी आर एल सक्सेना। ध्वन्यांकन दीपक पांडे, निर्मान एवं प्रस्तुति, वंधना निगम, तथा परियोजना नर्देशन डॉक्टर एल जी सुमित्रा